कि यह क्वेश्चिन हम लोग डिसकेस कर रहा थे यह आपके सामने सवाल मैंने लिखा हुआ है 170 बच्चे हैं यह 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 गेम्स केल रहे हैं कंडीशन दी हुई है कि अगर फॉर स्टूटेंट्स वो स्टूटेंट्स जो चारो के चारो गेम्स खेल रहे हैं वो मैक्सिमम्म पॉस्टिवल है तो ऐसे स्टूटेंट्स को फाइंड करो जो की एट लीस्ट थ्री गेम्स खेलते हैं कि ऐसे स्टूदेंट्स को फाइंड करो जो कि क्या करते हैं जो कि एट लीस्ट थ्री गेम्स खेलते हैं ऐसे स्टूदेंट्स को फाइंड करो कि समझ में आई बात कि समझ में आया ऐसे स्टूदेंट्स को फाइंड करो जो कि थ्री गेम्स खेलते हैं at least three at least three का मतलब क्या होता है पहले तो यह बताओ क्या होता है at least three का मतलब है कम से कंती यानि की exactly three प्लस exactly four वाले मतलब वो बच्चे भी आजाएंगे जो तीन गेम्स खेल रहे हैं वो बच्चे भी आजाएंगे जो मतलब exactly one वाले यह exactly one वाले हैं यह टू वाले आपको यह थ्री वाले यह फोर वाले हैं यह हमने exactly one exactly two exactly three exactly four गेम्स प्ले करने वाली कंडीशन्स ले ली एबी सीडी में अब इग्जाक्ट्ली वन से लेके exactly four तक आड़ करता हूं तो मुझे at least one मिलेगा और at least one कितना दिया है 170 क्योंकि यही मेरे यूनियन की वैल्यू भी है यही हमारे यूनियन की वैल्यू भी है ठीक है ना अब अब जब मैं इन चारों को जोडता हूं और अपना टोटल निकालता हूं 220 सिसे 200 तो यह तो ऐन ओते अफ से लिए और आप अपाइन आ इन ओ भी अन वी अहना करें तो कुछת लोग से से भी काउंट वह जारहे हैंो जो दो गेम्स कहल रहे हैं मैं कुछ लोग ऐसे घारभी काउंट हो ईचार गेम्स खेल रहे हैं और हलाकि वन वाले भी आ रहे हैं लेकिन जो लोग दो गेम्स खेल रहे हैं वो दो बार काउंट हो रहे होंगे जो लोग तीन गेम्स खेल रहे हैं वो तीन बार काउंट हो रहे होंगे जो लोग चार गेम्स खेल रहे हो चार बार काउंट हो रहे होंगे तबी तो हम लोग बाद में intersections minus करते हैं फिर intersection प्लस करते हैं याद आ रहा है ए यूनियन बी यूनियन सी का formula याद नहीं है क्या n of a plus n of b plus n of c पहले तीनों को जोड़ लिया extra लोग भी आने लग गए इस वज़े से आप उसमें से intersections minus करते हैं दो दो के intersection फिर वो जब minus करते हैं तो तीन वाला पार्ट पूरी तरीके से साफ हो जाता है उसको include करने के लिए आप फिर तीनों का intersection प्लस करते हैं तो यह inclusion exclusion का concept है जो कि आपका यहाँ पर काम कर रहा है फिलाल आपको वहाँ जाने की जुरुत नहीं होगे उस पॉइंट आफ उसे चलोगे तो फिर आप कभी इसको solve कर नहीं पाओगे फस जाओगे तो इसलिए हम यहां से आ रहे हैं अब ऐसे केस में चार वाला आपकी बुक में तो है नहीं आडी वालडी में मुझे लगता नहीं दे रखा होगा तो यहां से हमने कहा कि exactly one वाले एक बार तो इनका टोटल कितना होना चाहिए 220 होना चाहिए अरे भाई ये 170 वाला समान दिखने में 220 क्यूं है क्योंकि कुछ ऐसे होंगे जो दो बार या तीन बार या चार बार काउंट हो रहे होंगे उन्हीं की वज़े से तो एक्स्ट्रा काउंटिंग हो रही है अब समझ में आया अब समझ में आया या अभी भी नहीं आया समझ में तो अगर सर यह समझ में आ गया अगया अब सर अगर यह समझ में आ गया तो फिर हम इसको खतम करने समझ लें इसको फटा बट देखो कैसे चले ही कहानी यहां पर हमने यह मान लिया कि अपने वो चॉकलेट वाले कॉंसेट से कि एक तरीके से आप इस तरह समझ लो कि यहां पर आपके पास 220 चॉकलेट है जिसमें किसी बच्चे के पास एक चॉकलेट होगी, किसी के पास दो होगी, किसी पर तीन, किसी पर चार गेम्स है, वैसी ही समझ लो लेकिन शर्त यह है कि हर बच्चे के पास कम से कम एक चॉकलेट होनी चीए क्योंकि 170 यूनियन का वालियो है निकि हर बच्चा कोई नो कोई गेम खेलता है तो सर आपको ये 220 चॉकलेट को 170 बच्चों में बाढ़ना है कुछ इस तरीके से कि हर बच्चे पर कम से कम एक चॉकलेट हो लेकिन किसी पर दो भी हो सकती है किसी पर तीन भी हो सकती है किसी पर चार भी हो सकती है किसी पर पांच भी हो सकती है पांच नहीं चार तक ही रहेगा और कुछ एक वाले ही होंगे लेकिन एक एक तो कम से कम सब के पास होगी तो हमने ये अपने 170 students को सबसे पहले एक एक करके ये 170 चौकलेट बाढ़ भी दे दी सर एक एक दे दी हमने सब को दे दी सर क्योंकि पहली compliance तो यही है कि कम से कम एक एक तो सब के पास होनी चीए तो हम कम से कम एक एक तो पकड़ा रहें सब को तो 220 में से एक एक चौकलेट तो मैंने सब को दे दी अब बची कितनी पचास चौकलेट एक्स्ट्रा बच गई सर समझ नहीं आए तो पूछे ना पहली बता रहा हूं कि पांची क्लास के बच्चे को भी सीखा सकते हैं इतना इजी है पचास क्योंकि आज के लिए नहीं यह मेरे को बाटनी है और इनी की वज़े से एक्स्ट्रा काउंटिंग होगी क्योंकि अब यह 50 चौकलेट में से अगर एक चौकलेट मी मैं किसी और बच्चे को देता हूं तो वह एक वाला नहीं रहेगा या तो दो वाला हो जाएगा या तीन वाला या चार वाला क्योंकि एक-ेक तो सबको देचुके हैं अभी तुम 4 लोगो मेरे पास 6 चॉकलेट हैं मैंने एक-ेक तो तुम सबको पकड़ा दी अब वो 2 चॉकलेट जो मेरे पास एक्स्ब्रा है वो मुझे तुम्हें बांट नहीं है अगर मैं वो दो चॉकलेट अब किसी भी बच्चे को देता हूँ तो भाई वह एक वाला तो नहीं रहेगा उसके पैस तो एक से ज्यादा चॉकलेट हो जाएगी ना इसी की वज़े से एक्स्ट्रा काउंटिंग हो रही है यही पचास चॉक पचास का जो एकसे से यही दो वाला तीन वाला चार वाला से हैं वह मैक्सिमम पॉसिबल है वह स्टूडेंट्स मैक्सिमम पॉसिबल है अगर जो बच्चे चार गेम्स खेल रहा है अगर वह मैक्सिमम पॉसिबल है तो कम से कम तीन गेम्स खेलने वाले स्टूडेंट्स कितने होंगे अब यह क्वेश्चन इतना इजी नहीं तो लग यानि कि ऐसे बच्चे जिनके पास चार चॉकलेट से उनको जादा से जड़ा करना है अब एक एक तो मैं सबको दे ही चुका हूँ तो या तो मैं किसी बच्चे को एक चॉकलेट दे सकता हूँ या दो दे सकता हूँ या तीन दे सकता हूँ तीन से ज़्यादा और नहीं दे सक सकता है चार चॉकलेट रख सकता है ऐसे समझे अब मुझे उन बच्चों को मैक्सिमाइज करना था जिन पर चार चॉकलेट है मेरे पास चॉकलेट कितनी बची है एक्स्ट्रा 50 मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों के पास चार-चार चॉकलेट हो तो मैंने क्य किया ? मैंने क्या किया ? अब ये 50 टो को डिस्ट्र भी करना है जिससे कि 4 वाले बच्चे यादा से जगी मतलम मैं 3-3 चॉकलेट और पकड़ाँ हर बच्चे को जादा से यादा से बच्चो को तीन तीन चॉकलेट डिस्टिब्यूट करने की सोचूं तो मेरे चार गेम्स खेलने वाले बच्चे मैग्जमाईज हो सकेंगे exactly four मेरा मैग्जमाईज हो सकेगा अब ये 50 को मैं exactly तो डिवाइट कर नहीं सकता तीन तीन चॉकलेट करके किसको डिवाइट कर सकता हूं तो इस 50 में से 48 चॉकलेट मैंने डिस्टिब्यूट कर दी कैसे डिस्टिब्यूट की हर बच्चे को तीन तीन चॉकलेट दे कर क्योंकि एक एक तो सबके पास पहले से थी अगर तीन तीन और बढ़ जाएंगी तो सबके पास चार चार हो जाएंगी और हमें चार वालों को ही मैग्जमाईज करना है पहले क्योंकि अगर चार वाले मैग्जमाईज नहीं होगे तो मेरी क्वेशन की कंडिशन पूरी नही पर 16 बच्चों को हमने तीन तीन चॉकलेट और दे दी इस तरीके से और किती चॉकलेट एक्स्ट्रा बच गई है दो चॉकलेट एक्स्ट्रा बच गई है तो मेरे चार गेम्स खेलने वाले बच्चों कीमघ्जिमम स्थे कि ते चार गेम्स खेलने वाले बच्चों कीमण पॉसिबल वाल्यू किती हो सकती है 16 हो सकती है सर इतना सब को समझ में आया कि आ लगा कर सब्सक्राइब अगर मैंने अपनी 48 चॉकलेट डिस्टिबूट करती हैं 16 बच्चों को अपनी ये maximum वाली condition को पूरा गल लिया है तो बाई वो जो दो चॉकलेट मेरे पास ये वाली अभी बच गई हैं इनको मैं किसी ना किसी को तो पकड़ाओं आना किसी ना किसी को तो दूंगा ना समझ रहे हो अब ये दो चॉकलेट बताओ मैं कैसे बाटू कैसे बाटू ये दो चॉकलेट कैसे बाटू या तो दोनों की दोनों एक ही बच्चे को पकड़ा दू बाटनी तो है मजबूरी है ना भाई बाटनी ये पूरी consume करानी है समझ गए तो दो चॉकलेट या तो मैं एक ही बच्चे को पकड़ा दू या फिर ये दो चॉकलेट में एक एक करके दो बच्चो को दे दू इसके अलावा और कोई condition तो नहीं है तो अगर मैंने ये दोनो दोनो की दोनो चॉकलेट एक ही बच्चे को दे दी तो यानि कि अब जिसको भी मैं ये दो चॉकलेट दूँगा वो तीन वाला ओजाएगा क्योंकि एक एक तो पहले ही दे रखी है मैंने समझ में आया समझ में आया तो exactly थ्री वाले क्या क्या हो सकते देखो exactly थ्री वाले या तो और इसा हो एक डिया जिसरवरी दो और मैं कि मैं करें मैं भार्ट हो तो जो क्या कोई बच्चा वह पे होगा जिस पर तीन चॉकथ आ रही हैं कि सवानी सब्लक्र भ जन्योंगा करें क्योंकि अगर एक एक मैंने पहले से बाट रगी थी अब यह जो दो चौकलेट मेरी लास्ट में बच गई है अगर मैं एक एक करके पकड़ाता हूं दो बच्चों को तो अब वो दो बच्चे दो दो वाले बनेंगे दो दो वाले तीन वाला नहीं बनेगा तो इसका मतलब एक कि एक्जाक्ली थ्री और एक्जाक्ली फोर को जोडेंगे तो सर हमें एट लीस्ट क्या मिलेगा हमें तो हमें एट लीस्ट थ्री वाला मिलेगा ठीक है तो यहां पर देखो एट लीस्ट थ्री वालों की वैल्यू क्या हो सकती है 16 प्लस वन 17 हो सकती है अब है 16 वच्चे है एक्जाक्ली फोर वाले देखा उतर निकाले है या फिर क्या हो सकती है या फिर क्या हो सकता है बोलो 16 प्लस जीरो यानि की 16 हो सकता है तो इसलिए मैंने यहां पर दो आंसर यहां पर लीचे लिखे हुए है यह रेखो इसलिए यहां पर दो आंसर लिखे हुए है एक 16 लिखा है और एक 17 लिखा है आप समझ में आया अब समझ में आया अभी भी नहीं समझे है है आगए अब हल्वानी ए अब तुम कों गये चौक्लेट ऊक्लिट हमको समझ नहीं आती हमें तो एक्वेशन आगा हमें तो वैसे घुसेगा दिमांगा इसे नहीं जाएंगा तो लोग फिर इक्वेशन से आजो स्क्रीन शॉट ले लो वह इसका ज्यादा मैनत क्यों कर लिए हैं हो गया ना अरे हुआ के नहीं हुआ ले जल्दी स्क्रीन शॉट लो अब सर अब सर मैं आपको इसको इक्वेशन से भी दिखाता हूं यहां से आजाओ उसकी ढाक टिटे की कैसे करते हैं हम लोग यह दो इक्वेशन आपको दिख रही है जो मैंने नीचे लिखी हुई है 170 और 270 की फॉर्म में यह दो इक्वेशन आपको दिख रही है अब आपको समझ में आएगा कि यह चॉक्लेट में आपको दिखा रहा हुना यह इक्वेशन से ही आई है मैं दोनों को सब्स्ट्राक्ट करता हूं मेरे को क्या मिलेगा इस यहीं से इस मज़नों किया समय लो यहीं से कि यहीं से इस ममझ लो कि जो पचास चॉक्लेट एक्स्ट्रा है ना जो पचास चॉक्लेट एक्स्ट्रा है उसमें एक चॉक्लेट एक्स्ट्रा क्रियेट कर रहा होगा एक्जाक्ली टू वाला देखो बी जो था वह एक्जाक्ली टू वाला है दो चॉक्लेट एक्स्ट्रा क्रिएट कर रहा होगा एक्जाक्ट्ली थ्री वाला और तीन चॉक्लेट एक्स्ट्रा क्रिएट कर रहा होगा कौन एक्जाक्ट्ली फोर वाला अब समझ में आया अब यही तो कह रही है इक्वेशन इक्वेशन बोलती है समझने की कोशिश तो कर नई वनी बात अभी भी नहीं वनी अब मैं यह चाहता हूं कि मेरी यह डी की वैल्यू क्या हो मेरे यह डी की वैल्यू क्या हो तो तो यहां पर देखके डी का मैक्जिमम वाल्यू किता हो सकता है बोलो ना डी का मैक्जिमम वाल्यू कब मिलेगा जब बी और सी मिनिमम है यानि की 3 x 16 ऐसा कर सकता हूँ और तो पुछ नहीं कर सकता मैं अरे अगर 16 से बड़ी वाल्यू से मल्टिप्लाय कर दूँगा 17 से तो भाई फिर तो 51 हो जाएगा दी और सी माइनस में चले जाएंगे क्या नंबर आफ स्टूडेंट माइनस में जा सकते हैं क्या नंबर आफ स्टूडेंट पॉइंट में हो सकते हैं तो ए भी सी डी की वैल्यू होल नंबर रहेगी न इसी लिए सर अब इत्ता दिमाग कौन लाएगा वे यह तो मैं तुम्हें दिखा चुका हूं तो तुम फट से समझ ले रहे हो नहीं तो तुमारी तो हवा खरा हो है दी का मैक्स किता हो सकता है दी का मैक्स हो सकता है 16 ठीक है दी का मैक्स हो सकता है 16 तो यह जो डी का मैक्स हमने निकाला है 16 सिंस्टीन कि दी का मैग्सिमम जो हमने 16 निकाला है कैसे निकाला है A B C D की वालई होल नंबर हो सकती है B C ौर D मैनिस में नहीं हो सकते are इसी वजह से हम डी का माग्सिमम तो मैक्जिमम वॉइल्यू क्या रख सकते 16 रख सकते हैं सब अब तो समझ रहे होगे समझ में आया तो यहां से आप देखो c का value क्या क्या हो सकता है तो दो solution हो सकते है इस equation के यह जो equation मैंने लिखी है है बी प्लास तू सी इस इक्वल टू टू ठीक है यह equation जो मैं लिख रहा हूं इस equation में दो solution हो सकते हैं बी और सी की value के एहला solution और दूसरा solution क्या हो सकता है बोलो बोलो टू प्लस जीरो इस इक्वल टू वान टू प्लस टू इन्टू जीरो इस इक्वल टू हो सकता है या नहीं अरे अब तो हाना बोल दो यह सरो सकता है कित्ती मैनत करवा रहे हो इस डवल कर दूंगा तुमारी किसी को नहीं समझाता मैं ऐसे तुम मेरे पुराने स्टूडेंट हो इसलिए तुमको बता रहा हूं इतने एडवान्स लेवल से बता रहा हूं तब भी तुम लोगो अभी नहीं समझो के तकली होगी तो भाई अब इसको अत्ता सीरियस होके अगर पढ़ लोगे तो तुमारा भला हो जाएगा और इसको हलके में लेना मयाक मे अरे ऐसी पढ़ा रहा टैम पास के लिए तो भाई या फिर तुम तुम्हारा वगवान ही मालिक है मैं चाहता हूं तुम्हारा भला हो जाए अब तुम खुद नहीं चाहोगे तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा तो जरह यहां पर देखके बताओ सी का वाल्यू क्या क्या हो स सकता है जीरो हो सकता है अब तो समझ में आया होगा कै दो हमें समझ निए इसलिए एक से ज्यादा पॉसिबल भी नहीं पड़ी है उनको यह हमेशा दिक्कत रही इसमें क्योंकि उन्हें चॉक्लेट समझ नहीं आएगी हाला कि यह इतना सिंपल तरीका है कि किसी पांची क्लास के बच्चे को भी समझा सकते है अगर उसे यह ना बताया जाए कि सैट क्या होता है यह सब क्या है बगवास वाजी सीधा उसको बोले यह चॉक्लेट बाट नहीं है तो बाढ़ देगा ठीक है ना तो देस वाज वरी लेमन अप्रोच शॉट काइंड अफ ट्रिक तो यू कन आ फाइंड आटी माक्सिमम अन मिनिमम वाल्यू इंकेस ऑफ सैट थेओरी अल्सो तो अगर यह क्लियर हो गया हो तो फिर सार आगे बढ़ते हैं नो टैंशन खतम कर करते हैं और अब हम नया चैप्टर शुरू करेंगे आपको करवाने वाला नहीं हूं अब किताब के कुछ सवाल तो खुद भी कर लो सारे सवाल सारे एक्जांपल तो मैंने बताती है ना थोड़ा बात खुद भी पढ़ लिए अगरो यार अब हम सार अगला चैप्टर